कैसे आप दोस्तों, आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं ओप्पो का A38 latest launch है। ओप्पो की तरफ से हमें ये फ़ोन मिल चुका है। चलें अनबॉक्स करते हैं इसके और देखते हैं कुछ डिटेल स्पेसिफिकेशन। सबसे पहले हमें जो बॉक्स मिलता है बिल्कुल प्लेन मिलता है, यहाँ फ़ोन की फ़ोटो कहीं नहीं मिलती। साइड में ओप्पो के ब्रांडिंग मिलती है, लेफ्ट साइड में कुछ थोड़े से फीचर्स मिलते हैं जैसे super VOOC charging, 50 megapixel camera, 90 hertz display, four G B RAM और फोर जी बी और एक्सपेंड कर सकते हैं। ये सब चीज़ें साइड में नहीं लिखी होती थी, पीछे लिखी होती थी, लेकिन अब कंपनी साइड में लिखने लगी। फोर वन ट्वेंटी एट हमारे पास ये वेरियंट मिल रहा है, ग्लोइंग गोल्ड हमारे पास ये कलर है। चलें अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं हमारे कमाल के फ़ोन को। बॉक्स ओपन हो रहा है हमारा। इसके अंदर आपको सबसे पहले मिलता है एक मिनी बॉक्स। मिनी बॉक्स हर फ़ोन में ही आता है, मोस्टली इसमें कवर होता है। चलिए इसे साइड कर देते हैं। फिर मिलती है ओप्पो की फ़ोन रखा हुआ, काफ़ी अच्छी सी पैकिंग में पैक्ड है और ये पेपर पैकिंग है, मोस्टली प्लास्टिक में होता है, लेकिन ओप्पो शायद बहुत ही इको फ्रेंडली है इसलिए पेपर रैप्ड है। उसके बाद हमें रखा मिलता है एक चार्जर। चार्जर बहुत ही कॉम्पैक्ट कर दिया ओप्पो ने। पहले बहुत ही ब्रॉड चार्जर होते थे सुपर वुक के नाम पे, लेकिन अब काफ़ी कॉम्पैक्ट कर दिए। ये इसका सुपर वुक चार्जर है, थर्टी थ्री what का ये चार्जर है। यहाँ पर आप इसकी ब्रांडिंग देख सकते हैं, वुक थर्टी थ्री what charger. काफ़ी अच्छा सा और लाइट वेट सा चार्जर है, पहले के मुकाबले काफ़ी अच्छा कर दिया। उसके बाद मिलते हैं हमें एक केबल। केबल काफ़ी सही सी है, वो चार्जिंग केबल है। इसके अंदर व्हाइट कलर में दी हुई है, कंप्लीट वाइट में। पहले हमें ग्रीन सा टच मिलता था, लेकिन अब सिंपल सी केबल है। इसकी अगर लेंथ की बात करें तो सिर्फ आपको वन मीटर में मिलने वाली है। लेंथ काफ़ी छोटी होने वाली है, अगर जिनके पोर्ट्स दूर है उन्हें एक नई केबल खरीदनी पड़ेगी। लेकिन बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो बिल्ड क्वालिटी बहुत सॉलिड है। यहाँ पे कुछ इसके फीचर्स लिखे हुए हैं, पैकिंग बहुत अच्छी है, नो डाउट। चलें इसे भी साइड में कर देते हैं और देखते हैं हमारे अदर कंटेंट। चलो अब देख लेते हैं हमारा मिनी बॉक्स। मिनी बॉक्स में हमें रखा मिलता है एज यूजुअल सा कवर। कवर काफ़ी सही सा है, मैटी फिनिश दी हुई है साइड के अंदर और पूरा ट्रांसपेरेंट है। नहीं तो मोस्टली अब ट्रांसपेरेंट के साथ साथ पीछे भी मैटी फिनिश आने लगी कुछ फ़ोनों में, लेकिन ओप्पो में साइड में मैटी फिनिश है। ये अच्छा है कि अगर आपको नए फ़ोन के साथ कवर मिल रहा है तो आपको नया नया फ़ोन काफ़ी टाइम तक नया रहता है। इससे मार्केट में कवर मिले ना मिले ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। चलिए आप देख लेते हैं अदर एक्सेसरीज। ये हमें मिलता है इससे कुछ यूज़र मैनुअल्स पढ़ने के लिए अगर आप कोई गाइड पढ़ना चाहें। ये एक सिंपल सा सिम टूल इजेक्टर। अब देख लेते हैं हमारा फ़ोन। ये हमारा फ़ोन है, बहुत अच्छी सी पैकिंग में रैप्ड है। चलिए इसे अनरैप करते हैं और देखते हैं। तो ये गोल्डन कलर का हमारा फ़ोन है, काफ़ी स्टाइलिश सा फ़ोन है, नो डाउट। जो ओप्पो की पीछे की ब्रांडिंग होती है वो बहुत ही ज़बरदस्त लगती है फ़ोन के ऊपर हुई है, बहुत शॉर्टकट में लिखा हुआ होता है। और पीछे का जो डिज़ाइन है काफ़ी मैटी डिज़ाइन है, ग्लॉसी नहीं है। कुछ पार्ट इसका ग्लॉसी है, कुछ पार्ट इसका मैट है। मोस्टली पीछे का जो पूरा पार्ट है वो मैट है। ये अच्छी बात है, कंपनी ने डिज़ाइन पर बहुत अच्छा फोकस करा है इस फ़ोन पे। साइड की बात करें काफ़ी स्लिम सा फ़ोन है, पीछे कैमरा रिंग दी हुई है। साइड प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पे आपको सिम लगाने का स्लॉट मिलेगा और राइट साइड में बात करें तो एक आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेगा, डुअल ऑन ऑफ बटन्स मिलेंगे, यानी कि इस पर फ्रंट पे फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है, साइड में है। नीचे की बात करें तो नीचे हमें थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक मिलेगा, टाइप सी पोर्ट मिलेगा, कुछ स्पीकर्स मिलेंगे, एक माइक मिलेगा। फ़ोन नो डाउट साइड में और बैक से देखने में बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। चलिए इसे ऑन कर लेते हैं और देख लेते हैं कोई डिटेल स्पेसिफिकेशन इसके अंदर से भी। फ़ोन हमारा ऑन हो चुका है, काफ़ी अच्छा सा फ़ोन है, काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले के साथ है। इस रेंज के अंदर जितने भी फ़ोन है T F T I I P S के साथ, उसके अंदर सबसे ब्राइट फ़ोन यही है।
इसकी जो ब्राइटनेस है वो पूरी एमोलेड को कंपेयर कर रही है, लेकिन एमोलेड नहीं है। अगर आप डिस्प्ले वगैरह देखना चाहें तो डिस्प्ले में आप बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं होने वाले इस फ़ोन के अंदर। इस फ़ोन के अंदर आपको I P S L C D मिलता है 90 हर्ट्ज के साथ 720 इसका पीक ब्राइटनेस है 6.56 इंच का डिस्प्ले है। डिस्प्ले काफ़ी कॉम्पैक्ट सा दिया हुआ है अदर फ़ोन के मुकाबले। अगर आपको एक कॉम्पैक्ट फ़ोन चाहिए था तो ये काफ़ी बेहतर फ़ोन है। उसके अलावा इसके अंदर आपको प्रोसेसर जी एटी फाइव मिलेगा मीडिया टेक का। पीछे की डिज़ाइन की बात करें तो डिज़ाइन तो है ही ज़बरदस्त, लेकिन इसके पीछे प्लास्टिक लगा हुआ है फाइबर, यानी कि आपको पीछे ग्लास नहीं मिलता, जिसकी वजह से काफ़ी लाइट वेट हो जाता है। चलिए सेटिंग में चल के इसके कुछ डिटेल स्पेसिफिकेशन भी देख लेते हैं। अबाउट फोन में जाने के बाद हमें यहाँ पर सबसे पहले इसका कलर वाइज लिखा मिलता है थर्टीन पॉइंट वन, उसके बाद इसका मॉडल नहीं मिलता है A thirty eight, one twenty eight G B storage के अंदर हमने इसको मंगाया है। जी एट्टी फाइव इसके अंदर प्रोसेसर लगा हुआ है मीडिया टेक का हीलियो। फाइव थाउजेंड एम एच का इसके अंदर आपको बैटरी मिलेगा, फोर जी बी रैम है। अगर आप चाहें तो फोर जी बी और एक्सपेंड हो जाएगी, यानी कि आठ जी बी रैम में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर आप करना चाहें तो डबल हो सकती है। बैक कैमरा इसका आपको फिफ्टी प्लस टू यानी कि बैक पर डुअल कैमरा और फ्रंट फाइव मेगा पिक्सल ही मिलेगा। एंड्रॉइड इसके अंदर आपको थर्टीन मिलेगा लेटेस्ट। ये अच्छी बात है कि इसके अंदर आपको एंड्रॉइड लेटेस्ट ही मिलता है। चलिए स्टोरेज में देख लेते हैं वन ट्वेंटी एट जी से आपको कितना यूज़ करने के लिए मिलता है। वन ट्वेंटी एट जी से आपको जो यूज़ करने के लिए मिलता है साढ़े बाईस जी बी तो कंपनी डाल लेती है, लगभग एक सौ सात जी बी के आसपास आपको यूज़ करने के लिए मिलने वाला है इस फोन के अंदर। कंपनी ने काफ़ी जी बी अपने लिए स्टोर कर ली है, जबकि ऐसा नहीं होता, मोस्टली फ़ोनों में ज़्यादा मिल जाता है। कैमरा परफॉर्मेंस की बात करें तो मैं आपको एक बार इसका कैमरा परफॉर्मेंस दिखा देता हूँ। ये कुछ फोटोज मैंने डिटेल में इसकी कैप्चर की हुई है, आप देख सकते हैं। सबसे पहले इसकी बॉक्स की फोटो है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सुपर ओक लिखा हुआ है, लेकिन इसने इसको ब्लर किया हुआ है, आइडेंटिफाई नहीं किया। और वर्ड वगैरह ये सब बिल्कुल ठीक आया है, वर्ड वगैरह ठीक है, ऊपर का सुपर ओक ब्लर कर दिया। यानी कि डिटेल की बात करें तो इसके अंदर इतनी डिटेलिंग कैप्चरिंग नहीं है। अगर आप डिटेलिंग कैप्चरिंग वगैरह करते हैं तो आपके लिए फ़ोन, अगर आप डिटेलिंग कैप्चरिंग वगैरह करते हैं तो आपके लिए फ़ोन नहीं है। कैमरे के अंदर आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस मिलेगी, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम नहीं जैसा ओप्पो के फ़ोन होते हैं। फ्रंट का भी आठ मेगा पिक्सल नहीं है, फाइव मेगा पिक्सल ही एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है, क्योंकि मोस्टली अब सब फ़ोनों में आठ मेगा पिक्सल हो चुका है दस हज़ार से ऊपर की रेंज के अंदर। चलें एक बार इसका फिंगरप्रिंट भी टेस्ट कर लेते हैं। फिंगरप्रिंट मैंने सेट कर लिया है, चलें एक बार चेक करते हैं उसकी स्पीड। स्पीड फिंगरप्रिंट की काफ़ी फास्ट है, यानी कि अगर आपको बटन क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है सर, सिर्फ आप यहाँ पे टच करें और ये अनलॉक लॉक हो जाएगा। ये अच्छी बात है कि इसके अंदर आपको प्रेस करने का वो नहीं मिलता ऑप्शन, सीधा स्कैन करता है डायरेक्टली। फिंगरप्रिंट के अंदर आप इसके अंदर बिल्कुल डिसअपॉइंट नहीं होने वाले, उसकी स्पीड काफ़ी तेज़ है। चलिए एक बार इसका सिम ट्रे निकाल के देख लेते हैं। ये हाइब्रिड है, नॉन हाइब्रिड है। इसका सिम ट्रे है, डुअल सिम के साथ एक मेमोरी कार्ड लग जाएगा, नॉन हाइब्रिड है। मोस्टली आप फ़ोन नॉन हाइब्रिड हो गए हैं, अगर आप चाहे तो मेमोरी इसके अंदर अपने हिसाब से और एक्सपेंड कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी बात है। ओवरऑल लुक की बात करें तो लुक में आपको कहीं से डिसअपॉइंटमेंट नहीं होने वाली, फाइव आउट ऑफ फाइव मिलेगी, स्क्वायर सा लुक है। ये अच्छी बात है कि इसके अंदर स्क्वायर दिया हुआ है, कर्विश नहीं दी हुई। हाथ में बड़ी अच्छी फिटिंग आ रही है, यानी कि आपका स्लिपरी वगैरह नहीं है बिल्कुल भी। पीछे का जो डिज़ाइन है काफ़ी अच्छा है, मैट प्लस ग्लॉसी, कुछ पार्ट मैट में दिया हुआ है, कुछ पार्ट ग्लॉसी में दिया हुआ है। नो डाउट ओप्पो अपने डिज़ाइन में काफ़ी फोकस करता है, लेकिन इसका एक कैमरा मॉड्यूल आप इसके प्रोटेक्शन के लिए कुछ लगा लीजिए, काफ़ी बाहर है, ये ब्रेक होने का खतरा है। ओवरऑल आपको ये फ़ोन कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जिन लोगों ने ले लिया है वो भी मुझे कमेंट करके बताएं उन्हें कितने का कॉस्ट करा। मुझे काफ़ी कम प्राइस में कॉस्ट करा, बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे का इसका प्राइस है। मुझे काफ़ी कम प्राइस में मिला, नौ सौ रुपये मुझे इंस्टेंट Discount मिला, यानी कि बारह हज़ार एक सौ रुपये का मुझे कॉस्ट करा। ओवरऑल आपको फ़ोन कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, किस प्राइस में आपने परचेस किया ये भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करके जाएँ और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगली Unboxing अगले कंपेरिजन के साथ।